गुद मॉर्निग एवरिवान, हावार यू ओल, हाई, कल हमने इंगलिश में, स्वारी, इंगलिश में हमने लीख के नेमजी के किस-किस ने कर लिये, हाँ, सबको करने हैं, याद भी करने हैं, और लिखना भी आना चाहिए, हाँ हम चोटे-चोटे स्पेलिंग से स्टार्ट कर तो आपको याद भी रह जाएगा, और लिखना भी आ जाएगा, ओके, तो कल हमने विख के नेम किये थे, तो मैंने आपको बोला था, कि मैं मन्त के नेम करवाऊंगी, पर इसके पहले हम थोड़ा बेज पे जा देए, तो कि बेज क्या होता है, तो कि स्पेलिंग केसे बनता वह हमें अगर पता हो, तो हमें आसानी हो जादी है क्योई बी स्पेलिंग को बनने में, या तो रिड करने में, होके, तो हम किसी का नाम है, किसी का नाम है का तो आपको उसकी बुक्र देखने हैं कि यह किसका नाम है तो आपको पता है कि कव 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 इंग्लिश में क्या कौन सा लटर आता है तो वही हम सिखेंगे मतलब कि पहले हम इंग्लिश का कव करेंगे तो गुजराती में कव और इंग्लिश में उसे कौन सा लटर केते हैं वही हम सिखेंगे तो आपका फोकस बिल्कुल मेरे स्टाथ रहेगा और आपको बिल्कुल ध्यान देना है कि गुजराती में जो लटर है उसको इंग्लिश में हम कौन से लेटर से स्पेलिंग बना सकते है तो हमारा कका स्टार्ट होता है क से यह आया गुजराती का क यह क्या है गुजराती का क तो पहला फर्स्ट हम गुजराती का क करेंगों तो अभी आपने गुजराती के का के में भी सिखा होगा यह को बोलते है को कमार्णों को ओके तो यह को है इसका इंगलिस का वर्ड कौन सा आएगा इंगलिस में लेटर तो फी के अ आप देखो को बोलते हैं तो उसमें के पीछे आता ही है तो इसी तरब को, कय में, को, कय में तो कोई भी क poking से नाम स्टाट होता है किसी वी व्यकति का, बस्तू का, किसी जीत्स का अ उसका स्पेलिन किस से स्टाट होगा, के से तो आपको spelling अगर read करना नहीं आता है तो आप के देखोगे तो आपको समझने आ जाएगा कि ये spelling कर से start हो रहा है फिर आएगा गुज्रादीनो ख, ख, खडियानो ख तो ख को इंग्लिश में कहते है कि ह, एच, ए जैसे हमने कौका देखा कि कौका spelling देखते हैं तो कौक spelling के starting में लिखा है कि एच, ए तो ये spelling किसे start होगा? तो कि ख, हमारे गुज्रादी के ख, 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 फिर आद्दा है ग, गणपातीनो ग, ग, गणपातीनो ग, तो इसको हम इंग्लिश में कौन से लेटर से जानेगे? जी-ए, ग, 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 जी-ए, क, क, औ, क, ए, ख, ज, अन्येगे ग, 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 जी-ए, एविच रिदे? आपड़े आगड आखो को सिखी सूँ, तो आटना त्रोंड लेठर समय तमारी बुकमा नोटब करो, और रिपीट एंड रिपीट करो, को बुझराति लों को लखो, नीचे इनीचे इनीचे लखो, खो लखी नीचे के एचे लखो, तो आना थी तमने सूंधा से कि इजी इज इजी स्पेलिंग समय बनावता और रिप करता आवड़ी जासे, तो गरनो शूज है यो, तो कोई पर स्पेलिंग जी ए ऐ की साट था है, यहले तमने सूंधा से करो, गरनेशा, तो गरनेशा क्या है, यहां पे, तो यह क्या आया, जी ए, तो ग, जी ए मींज ग, तो यह स्प और यह भी आपको बनाना में आगे सिखाऊंगी जो भारक्षरी हम इसके बाद सिखेंगे उससे आपको किसी का भी नेम अपने आप बनाना और रीड करना आजाएगा ताकि आप छोड़े छोड़े स्पेली अपने आप रीड कर सको फिर आएगा ग बची आवेछे घ घ घ घर नो घ घर नो घ तो कनो के एचे जिए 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 तो घ न थासे G H A सुथासी घौनों G H A जे दुरी के खौनों के एच ए थे हो तो आपने G H A थी स्पिलिंग स्टाट ठाए तो माइंड मा उसे के अस्पिलिंग से यां थी स्टाट ठाई छे घ थी ओके घ ख अची आपे छे आजे गुजराती नो च, च चकली नो च जे आवे लिदे अन्याथी पौपरी ने पच्छी अन्याथी चीजी सेमिलेट तमारे हजी गुजराती नो पड़को पड़ एग्दम नहीं फाउत होए एडले थोड़ा थोड़ा लेटर्स, रोजना पांच लेटर्स वधारे में रोजना पांच लेटर्स गुजराती मा लखो, नीचे उइंगलिस मा बराऊ, एइंगलिस मा लखो एडले तमने बे साथे साथे आवडी जासे तो आपने गलाइक हो गुजिला दिनों जो अवे गुजिला दिनों जो छे तो इनो स्पलिंग सुठासे, क्या थिन बर्ड स्कार्ड खासे? तो कि C-H-A, ओके? C-H-A, आज स्केलिंग गैंपर स्कार्ड भाई के C-H-A, C-H-A, तो चाचा, चाचा नेरू है हमारे जो ब्रदान मंत्री थे, तो उसका स्कलिंगे C-H-A, C-H-A है, तो ये C-H-A से आपको सुचना है भी, किसका स्कलिंगे इतना हाड? तो कुछ नए, आपने कका दिया है, किसमें आता है C-H-A, तो फिच्चों में C-H-A आता है, तो ये स्पेलिंग क्या है? ये स्पेलिंग होता है, चा-चा, एसे ही आपको स्पेलिंग आपने आप बनाले हैं, चा कची आवे गुजराती नो, छा, तो च मां C-H-A आयों, तो छा नो स्पेलिंग श्रू होसे भई, बहुँजी छे, C-H-A, तो छा नो C-H-A, मिंसके आपने डबल एच-A, ए वो कण बोली सकते, ओके, तो C-H-A, इस पेलिंग स्पेलिंग श्रू थाई, एसे सुन के वाई एने, गुजराती मां, छा के वाई, तो आजे आपने आधला छोड लेटर सीच्चू, तो के C-H-A, बुलता जाजो, और लखता जाजो, इटले तमने गुजराती याने इंग्लिस बेग साथे फावी जाए, ओके? कनो के ए, कनो के ए, खनो के एज ए, खनो के एच ए, गनो जी ए, गनो जी एच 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 ए, अगे रिपेट करता जाजो, चनो सी एच ए, चनो सी एच ए, चन्नों सी डबल एच ए चन्नों सी डबल एच ए तो आज़े आपणे आटला चल लेटर सीख्या चे तमारी रख कोपी मां तम्हें आजे रिते बुक्स बनागी ले अथवा तो बुक्स वाडी बुक लेले जो उपर गुजरादी नों कोलाव जो नीचे एनों स्पेलिंग अगर आपणे नेक्स्ट लेक्चेन मां सीख्यू तो काले आपणे जी बीकना नाम सीख्या नाने मूं एकवार फरिथी बुट पदला पुछू तमें तमारी नजर एकवार नाख जो रियाद राख जो अने बोलताचा जो अने नभता जाग जो फर्स्ट आवसे मंडे तो म O N D A Y M O N D A Y मंडे डे का स्पेलिंग तो आपको बिल्कुल याद आ ही जाएगा D A Y Day ओके फिर आएगा Tuesday P U E S D A Y ऐसे ही ब्रेक करके करके सिखेंगे तो जल्दी से याड़ रे जाएगा T U E S D A Y फिर आएगा Wednesday P U E D N E S D A Y याँपे तिंकिन लेटर से व E D N E S D A Y याँपे तिंकिन लेटर से व E D N E S D A Y T U E S D A Y फिर आएगा आज कम साड़े है तो कि Friday ओके तो Friday कर सिखेंगे T T I S A T U R E S D A Y S-A-T-U-R-D-A-Y Saturday And last not least Sunday S-U-N-D-A-Y इसी तरह आप आपकी बुक में जबी भी वर्क करने बैठो तो आज पुर सा डे है वो डे से में डे डाला है ने वे सही डेख डालना सिखो और नीचे डे का नाइन लिखना सिखो तो थोड़े दिन देख देखके लिखना बाद में अपने आप आज आएगा ओके? तो आज मैंने डेस के लेंग जो है वो रिवास करवाया है और काका पर से छो तक गुजराती और रिवास करवाया है वो आपकी रहुख में टू टाइम्स लिखना है और याद करना है कल हम कुछ नया सीखने के लिए फिर से मिलेंगे बाई बाई